बच्चों में अनिद्रा की परेशानी जो होती है या दिन में अर्दनिद्रा की परेशानी होती है इसके बारे में मैं आपसे आज बात्चीत करने वाला हूँ आए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर में मनोविकार सेख्स रोग सम्मों तथा वेसमों की तग्यों महाराष्टर में आकोला नाकपूर पुने मुंबई याम प्रैक्टिस करते हमारे हॉस्पिटल से एक सर्वेक्षन किया गया 1125 बच्चों का जिनकी उमर 12-18 साल की थी वो सर्वेक्षन में ऐसा पाया गया कि 20 प्रतिशत लोक मतलब 20 प्रतिशत बच्चे अर्दन इद्रा की आवस्ता में दिन में रहते हैं ऐसा उनको जबकी जैसे आती बीच-बीच में 25 प्रतिशत बच्चे उनको अन इद्रा के लक्षन दिन में दिखाई दिये और लक्षन इसका मतलब रात को निन नहीं लह रहे और वह लक्षन उनको दिखॉंध दे रहे दैरे दिन में और चार प्रतिशत ऐसे 는 वच्चे थे कि जिनको पूरा नितरा नास्थ था उनको निन не नहीं आती थी आती थी अमई गँठोन्टी नहीं आती थी तो नीन का रात को नहीं आना या रात को गहरी नहीं नहीं आना ये काफ़ी लोगों को परिशाने होते रहती है मतलब कंडिशन है कि उसने आराम करना चाहिए निन लेना चाहिए और यूजिली छे से आठ घंटे निन लगती है और बच्चों में वह आठ से नौ घंटे लगती है नहीं थी नहीं आती बराबर या नहीं लेते है तो जीवन का दरज़ा जो है कॉलिटी ओफ लाइफ जाता है नीचला हो जाता है गसर जाता है य yen्दे रात को नहीं आई तो दिनमें सचेतन नहीं रहता मन और फिर लक्षक के इंद्रित नहीं होता कोई काम में जागरूप नहीं रहता फोकस नहीं होता अटेंशन नहीं रहता है उसका और फिर यदि ब्रेन दिन में सचेतन नहीं होगा क्योंकि हमारा ब्रेन कैसा बना हुआ है ब्रेन मारा ऐसा बना हुआ है कि वो दिन में सचेतन रहता है अटेंशन में रहता है जागुरु कवस्ता में दिन में रहता है और वो जागुरु कवस्ता में दिन में नहीं रहा तो फिर भुलक कड़पन आना लक्ष के इंद्रित नहीं होना concentration attention नहीं होना फिर चिर्चिरापन होना भावना कातिरेक हो जाना या फिर गुसा करना ऐसा ऐसे अलग-अलग-अलग अलग-लग लक्षन उसमें दिखाई देते रहते हैं कभी accident भी हो जाता है accident और कभी-गभी accident भी हो सकता है और हमको समझता है कि accident हुआ कैसे क्यों कि छपकी लग जाती है और फिर उसमें accident हो जाता है अब यह लोगों में रात को गहरी नीन नहीं आती फिर और वो बार-बार उनको उठना पड़ता है मूड बदलते रहते हैं तो फिर लोगों से संबंध खराब हो जाते हैं इसका कारण क्या है एक तो ब्रेन का को देर तक वैयम करते रहते एक्जरसाइज कसरत करते उससे फिर रात को जल्दी नीन नहीं आती या फिर शिगरेट तंबाकू का सेवन करना या चाय कॉफी देरी से लेना या फिर रात को सोने के समय मोबाइल टीवी उसमें उत्ते जनात्म कारेकरम देखना तो ऐसे उसमे ओटना यह काना वग्यात वह कजैने साइकल बराबर लाइम पर आ सकते हैं कुछ लोग यह और दिननदा और असी बीची बीच में कभी जहबकी आएंगी इसके लिए पिर क्या तो आप बना सकते हो कि दिन में 20-30 मिनिट की जबकी लेना एक प्लान वह सकता है या फिर समय पे उठना समय पे सोना यह दि पराबर प्लाइनिंग में किया तो रात की जो स्लीप अवेक साइकल जो है वह बराबर लाइन पर आ जाएंगी और कुछ दिन बाद में इनका प्राब्लेमेटिक उनको महसूस होता है प्राटिविटी कम हो जाती है तो यह वीडियो ज़रू लोगों को शेर करो उनको बताओ आपको अच्छा रहा तो यूदिविश्चा करो लाइक करो थैंक्स फॉर वाचिंग प्राब्लेमेटिक